Lovely inu के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं, काफ़ी बड़ी बड़ी updates हैं। Back to back Lovely Inu positive vibes देता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि आप अगर आप इसकी करंट प्राइस देखोगे तो पाँच की सीरीज में नजर आ रहा है, थोड़ा सा डाउन है क्योंकि मार्केट भी वापस से डाउन हो गया। बिटकॉइन 29 पर वापस से आ चुका है। बिटकॉइन कई बार ये चीज़ कर चुका है कि 31 की सीरीज तक जाता है, उसको थोड़ा सा प्लस करता है, फिर वापस से 29 तक आ रहा है। लेकिन बिटकॉइन में भी बुलिश मूवमेंट अब नजर आ रहा है क्योंकि इसका जो कॉमन सपोर्ट है कहीं ना कहीं अब वो 32 नहीं रहा है। पिछले अगर तीन महीनों में देखा जाए तो इसका कॉमन सपोर्ट कहीं ना कहीं अभी 31 हो चुका है और जो इससे नेक्स्ट वाला सपोर्ट है वो है 35। इसीलिए जब ये 31 प्लस हुआ था कल तो काफ़ी लोग प्रेडिक्ट कर रहे थे कि 35 को भी टच कर सकता है अगर ये वापस थोड़ा सा और रैली पकड़ता है। चलो वो बात अलग रही, लेकिन lovely inu के रिगार्डिंग काफ़ी बड़ी बड़ी updates हैं, उसी के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको कॉइन मार्केट कैप पर कि फिलहाल इसकी जो मार्केट कैप है वो शो नहीं हो रही है। अगर आप हमेशा से देखोगे सीएमसी पर इसकी मार्केट कैप भी शो होती थी और इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई भी शो होती थी, अभी फिलहाल नहीं हो रही है। उसका रीज़न ये हो सकता है कि लिक्विडिटी को ये थोड़ा बहुत इधर उधर कर रहे हैं। जैसा कि जो मैक्स एम एक्स सी ग्लोबल जो एक्सचेंज है तो ये इसका जो था ये टॉप टेन में भी नहीं आता था। ये इसका जो मतलब वॉलेट है, जो इसके पास जो होल्डिंग है अभी one point eight six seven three percent Lovely Inu इसके पास पड़े हुए हैं। तो एम एक्स सी ग्लोबल पर इन्होंने ट्वीट करके भी बोला है कि वहाँ पर बाइंग प्रेशर है वो थोड़ा सा बढ़ गया था, इस वजह से इसकी प्राइस कल थोड़ी सी ग्रीन सिग्नल भी दे रही थी। भले ही मार्केट भी पॉजिटिव में था लेकिन लवली भी ग्रीन सिग्नल दे रहा था। अब चलो ये तो ये रही बात। अब एक दोस्तों एक क्लू यहाँ पर छुपा हुआ है, जैसा कि आपने थंबनेल पे भी देखा होगा, Huobi ग्लोबल मैंने एक वहाँ पर एक मेंशन किया है वर्ड, उसको लेके आप थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो सकते हैं, लेकिन वो मैंने इसीलिए किया है क्योंकि जैसा ही इन्होंने Singapore CryptoExpo floor plan दिखाया था ट्वीट करके अभी से उन्नीस घंटे पहले, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ दोस्तों तो अभी लगभग पाँच बज चुके हैं, ठीक है। अब इस इस प्लान में दोस्तों ज़्यादा कुछ खास तो नहीं है। यहाँ पर बूथ दिखा रहे हैं कि कौन-कौन से बूथ पर और किस लाइन पर 35 नंबर का बूथ रहने वाला है lovely inu का, और इसके जस्ट साइड में रहने वाला है 42 नंबर का जो बूथ रहने वाला है वो बिटमार्ट एक्सचेंज का रहने वाला है। अब इन्होंने बिटमार्ट को हाईलाइट किया है अपने इस ट्वीट के अंदर क्योंकि बिटमार्ट के पास सबसे ज़्यादा सप्लाई दिखाता है। अगर आप बीएससी स्कैन पर भी देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि बिटमार्ट का जो वॉलेट है वहाँ पर सबसे ज़्यादा सप्लाई रखी हुई है, सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी इसी एक्सचेंज के पास है जो कि है thirty four, more than thirty four percent. तो इसको थोड़ा सा हाईलाइट करना तो बनता है क्योंकि बिटमार्ट हमेशा इसको थोड़ा सपोर्ट भी करता है मार्केटिंग के टर्म्स में अगर बात की जाए। लेकिन उन्होंने एक और एक्सचेंज को हाईलाइट किया क्योंकि बीच में जितने भी एक्सचेंज होंगे या कोई अदर प्रोजेक्ट होंगे उनको इन्होंने ब्लर रखा हुआ है, लेकिन जो Huobi ग्लोबल है जिसका बूट नंबर रहने वाला है 47, उसको भी हाईलाइट करके रखा हुआ है। अब दोस्तों यहाँ से कुछ क्लू ऐसे भी मिल रहे हैं अगर ट्विटर की देखें तो कि Huobi ग्लोबल पर इसकी listings को भी अनाउंस किया जा सकता है। हालांकि ये चीज़ बिल्कुल भी श्योर नहीं है क्योंकि इन्होंने पहले ही एक चीज़ बोली हुई कि एनिवर्सरी के दिन ये टेन एक्सचेंजेस पर लिस्ट होने वाले हैं, लेकिन उससे पहले ये लिस्ट होंगे या नहीं होंगे इस इसके रिगार्डिंग इन्होंने कोई क्लू नहीं दिया है। तो हो सकता है कोई सडन लिस्टिंग दिखा दें, ये कोई सरप्राइज लिस्टिंग। हालांकि सरप्राइज पॉजिटिव सरप्राइज सरप्राइज अगर स्पेशली बात की जाए तो lovely inu की टीम से थोड़ा सा एक्सपेक्ट करना मुश्किल है, लेकिन हो भी सकता है क्योंकि इन्होंने Huobi ग्लोबल को खासकर हाईलाइट करके यहाँ पर रखा है। अब ये तो रही ऐसे CryptoExpo की बात, लेकिन उसके अलावा इन्होंने और भी ट्वीट किए हैं जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसा कि अगर आप लॉन्च पैड की बात करोगे, अब जब से lovely inu ने पिछले तीन वीक से हम कह सकते हैं, सॉरी दो वीक से कह सकते हैं कि lovely inu अपनी मार्केटिंग पर काफ़ी अच्छा खासा ध्यान दे रहा है, क्योंकि बड़े बड़े जैसा कि मिस्टर बिगवेल, वॉचर गुरु और इसके अलावा बेसी जेम अलर्ट, काफ़ी बड़े बड़े जो Crypto खिलाड़ी हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, वो इसके रिगार्डिंग ट्वीट वगैरह उन्होंने बैक टू बैक किए थे और अभी हर कोई इसको मेंशन कर रहा है। जैसा कि होता है ना कि 2022 के बेस्ट जेम होने वाले हैं, तो टॉप टेन जो जेम्स होते हैं उनमें lovely inu को भी शामिल किया जा रहा है। तो ये अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। ये सब मार्केटिंग के वजह से ही हो पाया है। अब मार्केटिंग करने के बाद इन्होंने लवली लॉन्च पैड, अब इसकी भी मार्केटिंग कहीं ना कहीं शुरू करने वाले हैं। और दोस्तों लॉन्च पैड का मतलब ये होता है, जैसे कि आपने देखा होगा पैनकेक स्वैप हो गया, यूनिस्वैप हो गया, ट्रस्ट वॉलेट, तो ये एक प्लेटफॉर्म होते हैं जब कोई भी नई ब्लॉकचेन आती है, कोई भी नया टोकन वो आएगा तो उसको लॉन्च होने के लिए लिक्विडिटी का जो सारा मामला होता है वो लॉन्च पैड के ऊपर ही डिपेंड करता है कि किस तरह से वो डेस्क टूल पर इन पर लिक्विडिटी को लॉक्ड करेगा या फिर इधर उधर सफल करने का काम भी लॉन्च पैड का ही होता है। जैसा कि पैनकेक स्वैप पर ज़्यादातर जो बाइनेंस स्मार्ट चेन पर टोकन होते हैं वो पैनकेक स्वैप पर ही लॉन्च होते हैं, तो उसका खुद का लॉन्च पैड है। लेकिन जो lovely inu lovely inu finance है, इनका भी लॉन्च पैड है, हम पहले से जानते हैं, इन्होंने खुद के तीन चार टोकन यहाँ पर लॉन्च भी किए हैं, जैसा कि डॉक्टर स्कूल हो गया, हाइडेस हो गया, जिसको अब एच वी टू बोलते हैं, उसका नया कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस भी आ चुका है रीबेसिंग की वजह से। तो इस तरह के इन्होंने टोकन, हमपो टोकन की अगर बात की जाए तो ऐसे ही इन्होंने दोस्तों इसकी मार्केटिंग कहीं ना कहीं शुरू कर दी इस ट्वीट की तरफ से, और इनको एक्सक्लूसिव ऑफर बोला जा रहा है। अब एक्सक्लूसिव ऑफर इसलिए बोल रहे हैं दोस्तों, वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि इन्होंने फीस जो है वो 35 बिलियन लवली रखा है, यानी कि कोई भी नया टोकन यहाँ पर अगर लॉन्च होता है लवली लॉन्च पैड पर, तो दोस्तों उसका फीस रहने वाला है 35 बिलियन। अब 35 बिलियन ज़्यादा अमाउंट नहीं, क्योंकि पिछली बार इन्होंने लगभग फाइव थाउजेंड, पाँच हज़ार U S, U S dollar इन्होंने प्राइस उसका रखा हुआ था अपने लॉन्च पैड का, जैसा कि इन्होंने एक बार ट्वीट किया था, टेलीग्राम पर भी इस चीज़ को बताया था, लेकिन अभी इसका अमाउंट काफ़ी घट गया, इसीलिए इसको एक्सक्लूसिव ऑफर भी बोला जा रहा है। अब अगर आप अभी की करंट प्राइस के हिसाब से अगर देखोगे तो 35 बिलियन का जो टोटल प्राइस बनता है अभी के हिसाब से, जैसा कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी किया हुआ है, जैसा कि 35 बिलियन lovely inu है, तो इसका यूएस डॉलर में बन रहा है बन रहा है लगभग 1700 यूएसडी डॉलर। तो इतनी, इतना बड़ा अमाउंट ये है नहीं, लेकिन इसकी वजह से दोस्तों lovely inu को अर्निंग भी होगी और साथ ही साथ इसकी मार्केटिंग और ज़्यादा बढ़ने वाली है। जैसा कि मैंने आपको कई बार बोला होगा कि lovely inu भले ही प्रोडक्ट बार बार ला रहा है, लेकिन जब तक उसकी मार्केटिंग नहीं होगी तो इसमें कुछ भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं आगे लॉन्च पैड में ये एक्सक्लूसिव ऑफर दे रहे हैं और ऐसा हो भी सकता है कि कुछ नए नए प्रोजेक्ट्स इस पर लॉन्च हो भी जाएं, तो इससे इसकी मार्केटिंग को डबल पुश मिलने वाला है और साथ ही साथ अर्निंग भी होने वाली है। तो ये एक मज़ेदार चीज़ है इसमें कहीं ना कहीं इसके प्रोडक्ट का जो यूज़ केस है उसको कहीं ना कहीं हाईलाइट करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों जो अगला अपडेट है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसा कि हम इन्होंने पहले एम एक्स सी ग्लोबल के बारे में बताया था, जैसा कि इस ट्वीट में आप देख सकते हैं buy before late buying pressure increased on M X C global, और ये 40 मिनट पहले ट्वीट आया, ज़्यादा पुराना ट्वीट नहीं है। तो सिर्फ एम एक्स सी ग्लोबल अगर एक्सचेंज की बात की जाए तो वहाँ पर बाइंग प्रेशर बढ़ गया। जैसा कि आप ये इनके बाइंग और सेल ऑर्डर भी देख सकते हो, ज़्यादा आपको बाइंग सेल दिखेंगे। जो बाइंग ऑर्डर है वो आपको ज़्यादा दिखने वाले हैं। लिमिट ऑर्डर ये होते हैं तो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होते हैं, जैसा कि ज़्यादातर एक्सचेंजेस में होते होंगे। तो वो चीज़ आप अपने हिसाब से देख लेना। आप जो भी एक्सचेंज यूज़ करते हो तो उनमें किसी किसी में साइड में यहाँ पर शो करता है और किसी में यहाँ पर शो करता है। तो बाइंग प्रेशर ओवरऑल इंक्रीज हो रहा है। इसी वजह से जो एम ग्लोबल का वॉलेट है वहाँ पर थोड़ी बहुत लिक्विडिटी को भी ऐड किया गया और नंबर छः पर आ चुका है होल्डिंग के मामले में, ठीक है। अब इसके अलावा दोस्तों जो ये वाला ट्वीट है वो भी काफ़ी अच्छा खासा ट्वीट है, क्योंकि इससे ये दिखा रहे हैं दोस्तों कि जो lovely inu है, इन्होंने बोला कि सात जीरो है इसकी प्राइस में अभी भी। सात जीरो के बाद में पॉइंट फाइव मतलब फाइव फाइव की सीरीज़ में इसका प्राइस जो है वो मेंटेन रहा है पिछले वीक में। हालांकि सेवन टू तक भी गया था, अभी भी फिलहाल अगर आप देखोगे तो फोर एट फोर नाइन की सीरीज़ में ट्रेड करा है, लगभग फाइव की सीरीज़ में ही ट्रेड करा है, लेकिन आगे सेवन जीरो भी है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और इन्होंने बोला है अभी टाइम आ चुका है मूव अहेड, यानी कि अब आगे बढ़ने का टाइम आ चुका है, यानी कि पाँच की सीरीज़ तक तो ये ऑलरेडी रह चुके हैं, अब इससे आगे बढ़ने का टाइम आ चुका है। तो ये कहीं ना कहीं बातों में अपने ट्वीट में सिग्नल हमें यही दे रहे हैं कि अब lovely inu यहाँ से बूम करने वाला है, इसकी प्राइस बढ़ने वाली है। और जैसा कि रोड मैप के अकॉर्डिंग मैंने आपको ऑलरेडी बोला हुआ है कि जो क्रिप्टो एशिया एक्सपो इवेंट है वो इसी महीने में होने वाली है, इक्कीस बाईस जून को ऑलरेडी फिक्स हो चुका है, तो वो वाला स्टेप खत्म हो जाएगा और काफ़ी बड़ी मार्केटिंग कैंपेन वहाँ पर रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों जो इसकी एनिवर्सरी आने वाली है वो थर्टी जुलाई को भी अगर मान के चले हम मैक्सिमम, तो वहाँ पर ये टेन एक्सचेंजेस पर लिस्ट होने वाला है। और इस ट्वीट को काफ़ी हल्के में मत लेना क्योंकि इन्होंने Huobi ग्लोबल को हाईलाइट किया यहाँ पर, तो ये एक पॉजिटिव सिग्नल रह सकता है कहीं ना कहीं, इस चीज़ को दिखाता है कि ये Huobi ग्लोबल की लिस्टिंग भी अनाउंस कर सकते हैं। इस ट्वीट की मैं बात कर रहा हूँ, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। फिलहाल ये था lovely inu के बारे में। फिलहाल के लिए बाय बाय, thank you.